हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त मान भार्गव और आप देख रहे हैं Gk with Bhanu चैनल। दोस्तों आज के वीडियो में हम 40 महत्वपूर्ण क्वेश्चन social science के इस वीडियो के अंतर्गत कवर करेंगे जो आगामी cm rise शिक्षक प्रवेश परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों साथ में हमने इन क्वेश्चनों को सिक्स टू टेन वाले सिलेबस से लिया गया है जो कि मध्य प्रदेश के पाठ्यक्रम के अंतर्गत आते हैं, तो उन्हीं क्वेश्चनों का समावेश किया है। इसमें दोस्तों हमें महत्व मेहनत लगती है हमारी, तो एक हमारा समर्थन करने के लिए वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अच्छे अच्छे कमेंट भी करिएगा। चलिए दोस्तों अब हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा है, प्राचीन काल में भारत को कहा जाता था तो सोने का घड़ा, सोने की चिड़िया और सोने का घर या सोने का देश। तो सभी को पता है सोने की चिड़िया कहा जाता था। अगला क्वेश्चन दिया है दूसरा, निम्नलिखित में से जैविक आपदा है। जैविक आपदा है बम विस्फोट, सुनामी, ज्वालामुखी और अगला बर्ड फ्लू। तो जैविक आपदा इनमें से बर्ड फ्लू ही जीव है जो कि, और बाकी प्राकृतिक आपदा है बम विस्फोट मानवीय आपदा के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन दिया है, निम्न में से कौन सा उदारवादी विचारों का नहीं था? दादा भाई नौरोजी, अरविंद घोष, गोपाल कृष्ण गोखले और फिरोज शाह मेहता। तो दोस्तों आप भी मन में सोच लिया करो कि इसका राइट आंसर क्या है और आप कुछ समय दिया करेंगे। तो दादा भाई नौरोजी उदारवादी विचारों के नहीं थे, बाकी ये सभी थे। तो ऑप्शन देखते हैं, अरविंद घोष, अरविंद घोष इसके नहीं थे और बाकी सभी थे। चलिए दोस्तों देखते हैं अगला, कांग्रेस का विभाजन हुआ था सूरत अधिवेशन में, नागपुर अधिवेशन, लाहौर अधिवेशन और मुंबई अधिवेशन में। कांग्रेस दो भागों में विभाजित हो गई थी, नरम दल, गरम दल में, और ये सूरत अधिवेशन में 2007 में हुआ था। इसका आंसर देखते हैं, सूरत अधिवेशन। नेक्स्ट है प्रजातंत्र की सफलता। तो पांचवा क्वेश्चन दिया है, प्रजातंत्र की सफलता में बाधक तत्व है क्या है? तो निरक्षरता, पंथ निरपेक्षता, असंलग्नता और उपर्युक्त सभी। तो निरक्षरता इसका सही आंसर है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग भारत की साक्षरता का प्रतिशत कितना था? तो तिहत्तर प्रतिशत था। इसका आंसर देखते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान है एक सरकार का गठन, देश का शासक, नियम कानून का संकलित और मौलिक अधिकार। तो इसका सही जवाब दोस्तों आप बताइए इसका, जैसे कि इसका राइट आंसर हो सकता है नियम कानूनों में संकलित प्रलेख। अगला क्वेश्चन दिया है, प्रथम योजना प्रारंभ में कितने व्यक्ति बेरोजगार थे? तो प्रथम योजना प्रारंभ के समय जो कि उन्नीस सौ इक्यावन में प्रारंभ हुई थी और इसके समय इसके उस समय पर जो बेरोजगारों की संख्या कितनी थी? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों तैंतीस लाख।
<clears throat> नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर, तो प्राथमिक क्षेत्र की गतिविधि है मछली पकड़ना, गन्ने में शक्कर करना, बैंकिंग और मकान निर्माण। तो प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत दोस्तों सभी प्राकृतिक प्रकृति के अंतर्गत आते हैं। तो जैसा कि गन्ने से शक्कर बनाना ये द्वितीय क्षेत्र में आता है, बैंकिंग तृतीय क्षेत्र में, मकान निर्माण भी द्वितीय में, मछली पकड़ना यानी जो प्रकृति से हमें प्राप्त होता है वही आता है, तो मछली पकड़ना इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट अगला चलते हैं, भारत में अब तक पूर्ण हुई पंचवर्षीय योजना कितनी है? तो दोस्तों अभी तक भारत में बारह पंचवर्षीय योजना हुई है और इसके बाद मोदी जी ने अगली तेरहवीं पंचवर्षीय योजना जो कि 2017 से प्रारंभ होना थी तो आगे कंटिन्यू नहीं की, वार्षिक योजना चल रही है। तो बारह। तो अगला क्वेश्चन दिया है, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो राज्यसभा का जो सभापति होता है यानी राज्यसभा का प्रमुख जो होता है वो उपराष्ट्रपति होता है, वहीं लोकसभा का प्रमुख लोकसभा अध्यक्ष होता है। तो उपराष्ट्रपति इसका राइट आंसर है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति ऑप्शन में जैसा कि दिया गया है मुख्यमंत्री, राज्यपाल, राष्ट्रपति और उच्च न्यायालय का न्यायाधीश। तो इसका राइट आंसर राष्ट्रपति द्वारा इसकी नियुक्ति की जाती है प्रधानमंत्री की। नेक्स्ट है, मादक पदार्थों का सेवन क्यों बढ़ रहा है? तो ऑप्शन आपको दिए हैं और इसका सही जवाब है दोस्तों उपर्युक्त सभी के कारण मादक पदार्थों का सेवन बढ़ रहा है। नेक्स्ट है, भारत में आर्थिक नियोजन प्रारंभ किया गया। आर्थिक नियोजन कब प्रारंभ किया गया? तो इसका सही जवाब एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को भारत में आर्थिक नियोजन प्रारंभ किया गया था। राइट आंसर तीन। नेक्स्ट है, सामाजिक वानिकी योजना को वित्तीय सहायता प्राप्त हो रही है, किसके द्वारा प्राप्त हो रही है सामाजिक वानिकी योजना के लिए? तो इसका सही जवाब है दोस्तों विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक द्वारा सामाजिक वानिकी योजना प्रारंभ करने वाला। अगर पूछा जाता है कि पहला देश का पहला प्रदेश कौन सा है तो मध्य प्रदेश है। उन्नीस सौ छिहत्तर में इसने सामाजिक वानिकी योजना सबसे पहले मध्य प्रदेश में प्रारंभ की गई थी। तो ये इसका जवाब है विश्व बैंक। नेक्स्ट वन संसाधन की प्रमुख समस्याएँ क्या है? वन संसाधन की प्रमुख समस्याएँ क्या हैं? तो इसका सही जवाब है दोस्तों वनों में लगने वाली आग, ये वन संसाधन की प्रमुख समस्या, बाकी और इतना नहीं है। नेक्स्ट, विश्व स्तर पर पहला भू शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो री डी जेनेरो, ये भू शिखर सम्मेलन या प्रथम पृथ्वी सम्मेलन आयोजित किया गया था रियो डी जेनेरो शहर में, जो कि ब्राज़ील में है। और नेक्स्ट दोस्तों अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत का संविधान कब लागू किया गया? सभी को पता होगा। और दोस्तों भारत का संविधान कब लागू किया गया था? तो 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू किया गया था, जबकि संविधान अंतरिम रूप से जो पारित किया गया था वो दोस्तों इसी 26 नवंबर को पारित कर दिया गया था और इसे भारत के संविधान को जो बनने में जो कुल समय लगा था वो दो वर्ष ग्यारह माह व अठारह दिन का समय लगा था। चलिए तो इसका राइट आंसर है 26 जनवरी 1950 को। अगला दिया है कृषि का सहायक उद्योग है। तो कृषि का सहायक उद्योग दोस्तों कृषि गांव में जो होता है वो पशुपालन करते हैं, तो दुग्ध व्यवसाय है, ना कि सिलाई उद्योग, जूट उद्योग, मोमबत्ती। तो इसका आंसर देखते हैं दुग्ध व्यवसाय। बंगाल विभाजन किसने किया था? तो बंग भंग जो कि 1905 में किया गया था और उस समय के कौन थे लॉर्ड वायसराय कौन थे? तो इसमें लॉर्ड कर्जन ही थे। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन अगला क्वेश्चन दिया दोस्तों, मध्य प्रदेश की विधानसभा की सदस्य संख्या कितनी है? तो सभी को पता होगा मध्य प्रदेश की 230 विधानसभा सदस्य हैं, जबकि राज्यसभा सदस्य 29 है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत में बेरोजगारी का कारण क्या है? जनसंख्या की वृद्धि की तेज गति, दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली, उद्योगों में क्या मशीनीकरण, उपर्युक्त सभी। तो दोस्तों ये सभी मध्य प्रदेश की बेरोजगारी का प्रमुख कारण है। सिंचाई से संबंधित योजना कौन सी है? निर्मल नीर योजना, सहस्त्रधारा योजना, वन्य उपवन योजना या भूमि शिल्पी योजना। तो जैसा कि दोस्तों ना, नाम से ही लग रहा है कि निर्मल नीर योजना ये सिंचाई से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर निर्मल नीर योजना। जैसे जैसे अर्थव्यवस्था व्यवस्था विकसित होती है, कृषि क्षेत्र में तृतीय क्षेत्र का अंश बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, घटता जाता है, बढ़ता है, तत्पश्चात घटता है या घटता घटने के बाद बढ़ता है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों बढ़ता ही जाता है। विकसित जो तृतीय क्षेत्र जिसमें सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है, बैंकिंग, चिकित्सा, स्वास्थ्य सुविधाएं, ये सभी बीमा इसके अंतर्गत आते हैं। प्रोफेसर अमर्त्य सेन ने विकास का आधार माना है, किसे माना है प्रोफेसर अमर्त्य सेन ने? तो दोस्तों इसका जन कल्याण को ही माना है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लैटिन भाषा में मुद्रा को कहते हैं, लैटिन भाषा में मुद्रा को क्या कहा जाता है? तो अच्छा क्वेश्चन है ये, और मैंने मैनेटा इसे कहा जाता है लैटिन भाषा में। कृषि क्षेत्र में सम्मिलित हैं प्राथमिक क्षेत्र, कृषि को प्राथमिक क्षेत्र में, द्वितीय क्षेत्र में, तृतीय क्षेत्र में और उपयोग में से उप, उपयोग में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों कृषि और मत्स्य पालन ये सभी प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत रखे गए हैं। व्यापार बिजनेस द्वितीय क्षेत्र में और तृतीय क्षेत्र में बैंक, बीमा, स्वास्थ्य सुविधाएं जो कि सेवा क्षेत्र भी कहलाता है। तो इसमें पूछा है कृषि को किस क्षेत्र में, तो प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत रखा है। ऑप्शन देखते हैं, इसका राइट आंसर है प्राथमिक क्षेत्र में। अगला क्वेश्चन दिया, नशा मुक्ति के लिए मद निषेध अभियंता चलाया गया जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, स्वामी विवेकानंद ने और लाल बहादुर शास्त्री जी द्वारा चलाया गया था। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों स्वामी विवेकानंद द्वारा महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया था। तो 28 का जो राइट आंसर है दोस्तों वो किसके द्वारा चलाया गया था? महात्मा गांधी। महात्मा गांधी नशा मद निषेध जो कि इकतीस अक्टूबर, सॉरी, इकतीस मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट धूम्रपान निषेध दिवस के नाम से जाना जाता है। आतंकवादी किन माध्यम से अपनी गतिविधियाँ संचालित करते हैं? शांति वार्ता, शिक्षा, राजनीतिक और अपहरण। तो हत्या अपहरण के द्वारा करते हैं। <clears throat> नीली क्रांति का संबंध किससे है? फलोत्पादन, मछली उत्पादन और भेड़ पालन और दुग्ध उत्पादन। तो नीली क्रांति मछली उत्पादन से है दोस्तों। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में बुंदेलखंड के प्रमुख सेनानी कौन थे? कुंवर सिंह, बख्त खां, तात्या टोपे और दूल्हा देव। तो दोस्तों इसका तात्या टोपे जो कि कानपुर से लेकर के झांसी तक अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बुंदेलखंड के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी रहे, तो झांसी से रिलेटेड रहे, इसलिए बुंदेलखंड झांसी के अंतर्गत आता है। तो इसमें देखा जाएगा तात्या टोपे, बाकी दूल्हा खान और कुंवर सिंह ये वक्तार बख्तावर सिंह नहीं थे बुंदेलखंड से। तो इसका सही जवाब है तात्या टोपे। नेक्स्ट है निम्नलिखित साथ में दोस्तों यहाँ पे बता देना चाहता हूँ तात्या टोपे की समाधि स्थल जो कि शिवपुरी में है और मध्य प्रदेश के शिवपुरी ज़िले में स्थित है और इन्हें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान फांसी पर चढ़ा दिया गया था। निम्नलिखित निम्नलिखित दूध दोनों में से सबसे अधिक वायु प्रदूषण किस समय होता है? तो दोस्तों बत्तीसवां ये क्वेश्चन है और इसका सही जवाब है रासायनिक उद्योगों के कारण। नेक्स्ट, व्यापारिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? व्यापारिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में ये इंदिरा गांधी के कार्यकाल के दौरान हुआ था और इसमें चौदह बैंकों का व्यापारीकरण, व्यवसायीकरण हुआ था। फिर उसके बाद टोटल बीस हो गए थे जो कि उन्नीस सौ बयासी में किया गया था इंदिरा गांधी के शासनकाल के द्वितीय शासनकाल के दौरान। तो इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ उनहत्तर, जो कि 18 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को हुआ था। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन दिया, भूकंप भूकंप की दृष्टि से भारत का अत्यधिक प्रभावित क्षेत्र कौन सा है? कच्छ है, अरावली है, उड़ीसा और गोवा। तो कच्छ के रन में जहां भूकंप अधिक आया तो इसका राइट आंसर है कच्छ। मानव अधिका मानव सर्वाधिक उपयोग करता है भौम जल, महासागरीय जल, वायुमंडलीय जल और पृष्ठीय जल। तो पृष्ठीय जल को मनुष्य सबसे अधिक उपयोग में लाता है। नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन, कौन सा कारक है आपको साथ में दोस्तों यहाँ पे ये बता देना चाह रहे हैं कि जो जल है उसका पीने योग्य जो जल रहता है वो वन परसेंट ही रहता है, यानी स्वच्छ जल के अंतर्गत आता है। वहीं जो खारा जल है वो नाइन्टी सेवन परसेंट है और तीन परसेंट जल जो कि खारा नहीं है और उसी में जो पीने लायक है वो एक परसेंट है। कौन सा अगला क्वेश्चन दिया, कौन सा कारक मृदा के निर्माण में सहयोगी नहीं है? मृदा के निर्माण में सहयोगी नहीं है। तो वायु जल है, सड़े गले पेड़ पौधे, जीव जंतु जो कि खाद्य का रूप में करते हैं, तो ये भी सही है। सेल, तापमान और साथ में पानी का गड्ढा होना, तो पानी का गड्ढा होना ही है, हो सकता है इसका राइट आंसर, पानी का गड्ढा। नेक्स्ट, मानव जनित आपदा कौन सी है? सूखा, बाढ़, भूस्खलन या सड़क दुर्घटना। तो ये सड़क दुर्घटना ही मानव जनित पूछा गया है, तो सड़क दुर्घटना। मुंबई बंदरगाह का के दबाव को कम करने के लिए विकसित किया गया पारादीप, हल्दिया, न्हावा शेवा और कांडला। तो कांडला गुजरात में है, पारादीप उड़ीसा में है, हल्दिया हल्दिया भी ये पश्चिम बंगाल के अंतर्गत आता है, तो कांडला, न्हावा शेवा यही है जो कि महाराष्ट्र का है। और आर्थिक विकास का परिणाम क्या है? आर्थिक विकास का परिणाम क्या है? तो थर्टी नाइन का दोस्तों ये सभी है, जीवन प्रत्याशा, आर्थिक गतिविधियां और जीवन स्तर में सुधार, तो उपयुक्त सभी। तो दोस्तों यहीं पर हम वीडियो को समाप्त करते हैं, अगले वीडियो में मिलते हैं। आ, हमें प्रोत्साहन करने के लिए दोस्तों वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिए। इसका पार्ट टू वीडियो शीघ्र ही ला रहे हैं, साथ में अन्य विषयों का भी वीडियो हम आपके समक्ष उपलब्ध करेंगे। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।